नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अड्डा247 के इस शानदार चैनल पर, जहां पर आपको क्लास 12th, class 11th और साथ ही साथ CUET की भरपूर भरसक तैयारी कराई जाती है। टीचर्स की तरफ से पूरा सपोर्ट मिलता है, सारे नोटिफिकेशंस, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें और बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें आपको सिखाई जाती हैं। तो सबसे पहले तो आप लोग कमेंट सेक्शन मुझे बता दीजिए कैसे हैं आप लोग, सब बढ़िया तरीके से है और मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ, बढ़िया लग रहा हूँ, मतलब <laughs> दिखाई दे रहा हूँ, सुनाई दे रहा हूँ, बढ़िया तो मैं लगता ही हूँ। हैं जी। आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, हम सभी लोग डिस्कस कर लेते हैं एक साथ पहले तो। आज हम देखने वाले हैं ये चैप्टर, वो भी कंप्लीट एक बार में, कोई दो बार का तीन बार का काम नहीं होगा भाई साहब, एक बार में देखेंगे the address जो चैप्टर हमको पढ़ना है, ठीक है ना जी। <coughs> चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है the address. एक बार फटाफट से आप लोग कमेंट्स कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जहां एक मिनट पूरा हो जाएगा मैं पढ़ाना शुरू कर दूंगा और फिर किसी को कुछ नहीं देखूंगा सिवाय आपकी क्वेरी के, ठीक है जी। चलो, तो अनुराग मीना हेलो, जय हिंद बेटा। नैन्सी चौहान जय हिंद बेटा। चांदनी आदित्य शरणं गच्छामि thank you. Roma Singh जय हिंद। Okay, let's get started. आज हमारा ये चैप्टर the address, जिसमें आपको मिलने वाला है डिटेल्ड explanation snapshot class 11 का चैप्टर नंबर 2 है। और ये चैप्टर जो लिखा है मार्गा मिंको ने लिखा है। किसने लिखा है? मार्गा मिंको ने। अभी मैं आपका इसको इंट्रोडक्शन भी दूंगा, इसका जो इंट्रोडक्शन है, और साथ ही साथ आप जान लीजिए कि ये चैप्टर आज आपका समाप्त होने वाला है इन वन शॉट, ठीक है ना। कोई दो बार का काम नहीं है, एक बार में चैप्टर होगा खत्म। भले एक घंटे से थोड़ी ज्यादा की क्लास हो, लेकिन बहुत अच्छे से आप लोगों को समझना है। जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी क्वेरीज हैं, आपको कहाँ से पूछ लेनी है, आपको पूछ लेनी है कमेंट सेक्शन में आकर के, ठीक है जी। चलो हम लोग बढ़ते हैं अपने काम की ओर, जिसके लिए हम लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं सभी लोग मिलकर के। So let's get started. तो हमसे बोला जा रहा है इंट्रोडक्शन। पहले तो देख लो, बढ़िया लग रहा है ये फॉन्ट तुमको, the address by Aditya भैया। अब ये मत सोचना आदित्य भैया ने लिखा है, पढ़ाया जा रहा है भाई आदित्य भैया, ठीक है ना। हमने सोचा अभी एक मूवी आई थी ब्लू बीटल, हमने सोचा उसका फॉन्ट अच्छा लगा, वो फॉन्ट लगाते हैं, तो उसी का फॉन्ट हमने लगा दिया है, ठीक है जी। बहुत बढ़िया बेटा करंक, ठीक है। हाँ जी, तो इंट्रोडक्शन की बात अगर मैं करूं तो यहाँ पर एक ऐसी सिचुएशन बनी हुई है कि भाई साहब जो यहूदी लोग हैं उन पर हो रहा है आक्रमण, और जब उन पर आक्रमण हो रहा है तो एक बंदी है लेडी एस या मिसेस एस, और मिसेस एस को अपना घर छोड़ करके जाना पड़ रहा है किसी कारण से, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा आतंक हो गया है। इसलिए लेडी एस की एक जान पहचान की महिला है मिसेस डॉर्लिन, और मिसेस डॉर्लिन थोड़ा सा चालू टाइप की महिला है, थोड़ा सा चक्कर टाइप की है, थोड़ा सा लालची है। तो मिसेस डॉर्लिन कहती है कि तुम्हारे पास इतना सब कुछ सामान है मिसेस एस, अगर यहाँ पर आकर के हमला हुआ तो लोग तुमको भी वैसे भी खत्म कर देंगे और तुम्हारा सामान भी चुरा ले जाएंगे। इससे अच्छा है मैं तो यहूदी हूं नहीं, मुझे अपना सामान दे दो और मैं तुम्हारे सामान को अच्छी तरीके से अपने पास रख लूंगी, और जब तुम बाद में वापस आ जाना यहाँ पर तो अपना सामान ले लेना। हाँ ठीक है भाई, मिसेस एस को भी अच्छा लगा, ठीक है मेरा सामान बच जाएगा, मेरा सब चीजें सही से रहेंगी। हैप्पी रक्षाबंधन बेटा तुमको भी।
ठीक है। तो उन्होंने सारा सामान दे दिया। अब कुछ समय बाद, अब मिसेज एस तो नहीं रही, लेकिन मिसेज एस की बेटी थी जो आई उनसे सामान मांगने। अब पता चला कि वो उस पर हड़प करके बैठ गई, देना चाहती नहीं है। तो फिर थोड़ी देर बाद उसका भी मन हट जाता है कि चलो मुझे ये सामान नहीं चाहिए, क्योंकि ये सामान मेरे घर में जब सलीके से लगा हुआ था मेरी मम्मी के हिसाब से, मेरे हिसाब से, तब तो अच्छा था, लेकिन इस घर में इन्होंने ढंग से सामान को नहीं लगाया है, बदबू मार रहा है, है ना, बिल्कुल बदतमीजी से सामान लगा रखा है, so I don't want anything here, ठीक है ना। चलो अब देखते हैं इंट्रोडक्शन इसका क्या है। This story is a poignant account. Poignant का मतलब क्या होता है बेटा? पाइग्नेंट का मतलब होता है कॉजिंग सैडनेस और पिटी, है ना। पाइग्नेंट का मतलब क्या होता है? कॉजिंग सैडनेस और पिटी को हम बोलते हैं पाइग्नेंट, है ना। तो ये जो स्टोरी है काफी ज्यादा थोड़ा सैडनेस को क्रिएट करने वाली स्टोरी है। हमारे मन में थोड़ा सा दया भाव आ जाएंगे इसको पढ़ने के बाद हम सभी के मन में। Of a daughter who goes in search of her mother's belongings. एक ऐसी लड़की की कहानी है जो अपनी मम्मी के सारे सामान को खोजने के लिए जाती है जो उसकी मम्मी ने किसी को दे दिए थे। आफ्टर the war, एक वॉर के बाद, कहां पर ये बात है? हॉलैंड की। याद रखना आपके लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हॉलैंड की बात है। अब क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? क्योंकि आपसे ये पूछा जाएगा ना भाई साहब कि ये कहानी कहाँ की है, तो आप बता देना हॉलैंड से रिलेटेड है, ये एमसीक्यूज में पूछा जा सकता है। When she finds them, the objects evoke memories of her earlier life. और जब वो उन सब चीजों को पा लेती है तो the objects evoke memories of her earlier life. जब उन सभी चीजों को देखती है तो उसकी जो पुरानी ख्यालात थे वो सारे के सारे इवोक हो जाते हैं। And then however she decides to leave them. हालांकि उसका मन करता है कि मैं पूरा सामान छोड़ दूंगी, नहीं लूंगी। बिहाइंड एंड रिजॉल्व्स, रिजॉल्व का मतलब क्या होता है? रिजॉल्व का मतलब होता है डिसाइड्स टू मूव ऑन। और वो कहती है मुझे अपनी माँ का सामान नहीं चाहिए क्योंकि यहाँ पर बुरी तरीके से रखा हुआ है, उसकी कोई इज्जत भी नहीं की है, तो मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। और ये आगे बढ़ जाती है अपने जीवन में, राइट। बढ़ते हैं आगे बच्चे। अब आप अगर इसको देखो आकर के, यहां से आपका चैप्टर शुरू हो जाता है do you still know me. अब यहां से आपका एक्सप्लेनेशन शुरू है, ठीक है ना। अब ये do you still know me I asked. अब यहां पर आई कौन है? ये जो आई जिसके लिए यूज हुआ है ना, ये आई आपका मन में आ रहा है आई कौन है, तो डॉटर ऑफ मिसेस एस। नहीं, आई कौन है? डॉटर ऑफ मिसेस एस है। तो do you still know me मैंने पूछा, और किससे पूछा? The woman looked at me searchingly, she had opened the door a chink. मैंने किससे पूछा? मैंने पूछा मिसेस डॉर्लिन से, क्योंकि मिसेस डॉर्लिन को मेरी मम्मी ने पूरा सामान दे दिया था, है ना। तो do you still know me I asked, मैंने पूछा कि आप मुझे अभी भी जानती हैं? उनके दरवाजे पर खड़े होकर के मैं सामने खड़ी हूँ उनके दरवाजे को, उन्होंने थोड़ा सा दरवाजा खोल रखा है। The woman looked at me, उस महिला ने मेरी तरफ देखा, लुक्ड एट मी सर्चिंगली, ये सोचते हो कि ये क्या मैं इसको जानती हूँ, searchingly. She had opened the door a chink, और उन्होंने दरवाजे को कितना खोला हुआ था? दरवाजे को थोड़ा सा खोला हुआ था, बहुत शॉर्ट ओपनिंग में खोला हुआ था। चिंक का मतलब क्या होता है? चिंक का मतलब होता है अ नैरो ओपनिंग, है ना। उन्होंने दरवाजे को बहुत ही थोड़ा सा खोला हुआ था, इसीलिए यहाँ पर यूज हो रहा है word. She has opened the gate a chink. I came close and stood on the step. मैं उनके थोड़े पास आई और आकर के जो नहीं दरवाजे के बाहर स्टेप होते वहां खड़ी हो गई।
एसपी ऐप, एसपी ऐप कह रहा है इतने कम बच्चे। बेटा लेजेंड्स जो होते हैं ना कम ही होते हैं। करोड़ों की दुनिया में कितने लेजेंड्स आज तक तुम जानते हो, कितनों के नाम तुम जानते हो? तो जो लेजेंड्स होते हैं ना बेटा वो बहुत कम होते हैं। तो मुझे इस बात की खुशी है कि यहाँ पर फिलहाल कम बच्चे हैं, क्योंकि वो सारे के सारे लेजेंड्स हैं, और नहीं है तो लेजेंड्स बन जाएंगे क्योंकि वो आदित्य भैया से पढ़ रहे हैं। तो इस बात की कतई टेंशन नहीं होती कि बच्चे कम हैं या बच्चे ज़्यादा हैं। वो एक बच्चा भी अगर मुझसे पढ़ रहा होगा ना तो एक साल बाद जाकर के दुनिया को गवाही देगा कि मैंने आदित्य भैया से पढ़ा था और आज मेरे मार्क्स बता रहे हैं पूरी दुनिया को कि हाँ भाई मैं लेजेंड था तो मैंने सही टीचर को पकड़ लिया। तो इस बात से कतई नहीं वो करना है, ना ही मुझे बुरा लगने वाला है आपके बोलने से कि इतने कम बच्चे। <laughs> हंसी आती है हमको, खुशी होती है कि हाँ अच्छा है कम बच्चे हैं। समझ में आ रही है बात? चलो, I am the RBSC, बढ़िया है बेटा अनुराग। करंक, इस चैप्टर से क्या मैसेज मिलता है? बेटा चैप्टर पढ़ा ले फिर मैसेज भी बता देंगे, ठीक है जी। चलो अच्छा है, क्वेश्चन पूछना अच्छी बात है। Like came close and stood on the step, है पास आ गई। No I don't know you, तो लेडी कौन बोल रही है? मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ। कौन बोल रही है? ये मिसेस डॉर्लिन बोल रही है। कौन बोल रही है? मिसेस डॉर्लिन, कि मैं तुम्हें नहीं जानती हूँ। ठीक है भाई साहब, नहीं जानती हो। I am Mrs S daughter. अब वो लड़की बता रही है कि मैं मिसेस एस की डॉटर हूँ, मिसेस एस की लड़की हूँ। She held her hand on the door as though she wanted to prevent it opening any further. और वो जो लेडी थी, यानी कि जो मिसेस डॉर्लिंग थी, उन्होंने गेट को इस तरीके से पकड़ रखा था कि वो चाहती नहीं कि जरा सा भी और गेट खुल जाए, उतने से ज्यादा नहीं खोलना चाहती थी। Her face gave absolutely no sign of recognition. और उनका जो फेस था, उनका जो चेहरा था, बिल्कुल भी ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मुझे पहचान पा रहे। रिकॉग्निशन का मतलब क्या होता है? पहचान। उनके चेहरे को देखकर लग ही नहीं रहा था कि वो थोड़ा भी पहचान पा रही। She kept staring at me in silence. और वो मुझे साइलेंस, शांति से एकदम घूरती रही। स्टेयरिंग का मतलब मुझे वो शांति से घूरती रही। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे, आगे देखते हैं। Perhaps I was mistaken, मुझे लगा शायद मैंने गलती कर दी। अब देखो आपके पास शायद के लिए एक बड़ा ही प्यारा सा शब्द आया है। आप लोग जब भी बोलते हो शायद मैं खाना खाऊंगा, may be I eat food, आप परहैप्स यूज करो, है ना। परहैप्स के साथ और क्या यूज कर सकते हो आप? परहैप्स के साथ यूज कर सकते हो परचांस, परहैप्स, परचांस, ये सारे के सारे शायद मे बी के अच्छे एग्जाम्पल है। जब आपको मे बी बोलना हो ना शायद, तो उसकी जगह परहैप्स बोलो, है ना। मे बी की जगह परचांस बोलो, आपकी जो लैंग्वेज स्किल्स हैं वो निखर करके सामने आएंगी। ठीक है बेटा। तो परहैप्स I was mistaken, शायद मुझी से गलती हो गई होगी, ये मिसेस एस की डॉटर सोच रही है। I thought perhaps is it isn't her, कि शायद वो ये मिसेस डॉर्लिन नहीं है, किसी और के गेट पर जाके मैंने नॉक कर दिया है। I had seen her only once, क्योंकि मैंने सिर्फ उन्हें एक बार देखा था, वो भी फ्लीटिंगली। अब फ्लीटिंगली का मतलब क्या है? फॉर अ शॉर्ट टाइम, मैंने उन्हें सिर्फ एक शॉर्ट टाइम, मतलब थोड़ी देर के लिए देखा था। तो ये वर्ड इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो भी वर्ड आपको नहीं आते मैं उनका आपको मीनिंग बताता चलूंगा, इसलिए डरना नहीं है, ठीक है।
अब देखो प्रतीक्षा छेत्री बोल रही है sir can you take a class on English Hornbill book we are afraid to die. बेटा ये चैप्टर मैं पढ़ा चुका हूं, आप देखना जा करके प्लेलिस्ट में, वहां पर आपको मिलेगा we are afraid to die. मैं पूरा चैप्टर पढ़ा चुका हूं, बहुत ही अच्छा चैप्टर है। We are afraid to die नहीं, we are not afraid to die होगा ना, if we all are together. मैं देख लेता हूं, अच्छा वैसे मैं पढ़ा चुका हूं I think. And that was years ago, और मैंने उनसे शॉर्ट टाइम के लिए उनसे मिली थी, वो भी बहुत साल पहले। It was most probable that I had rung the wrong bell. हो सकता है मैंने गलत घंटी बजा दी हो, गलत घर की डोरबेल बजा दी हो। The woman let go of the door. अब वो जो महिला थी उसने थोड़ा सा दरवाजे को खोल दिया क्योंकि मैं वहां से हट चुकी हूँ। And stepped to the side, और वो थोड़ा साइड में आ गई है। She was wearing my mother's green knitted cardigan. Okay, मैंने क्या देख लिया, मैंने देख लिया कि वो मेरी मम्मी का ग्रीन निटेड कार्डिगन पहनी थी। ये इस तरीके को क्या बोलते हैं, ग्रीन निटेड कार्डिगन। और मैंने पहचान लिया मेरी मम्मी का, इसका मतलब यही है Mrs Darlene. The wooden buttons were rather pale from washing. और जो उसकी वुडन बटन्स थी ना, जो भी क्या थी उसकी वुडन बटन्स थी, वो कैसी हो गई है, पेल, यानी कि थोड़ी सी खुरदुरी हो गई है, वॉशिंग कर करके उसका कलर जा चुका है, कलर डल हो गया है। आगे देखें, She saw that I was looking at the cardigan and half hid herself again. अब मैंने जब उसने नोटिस किया, मिसेस डॉर्लिन ने जब ये बात नोटिस कर ली, शी कौन है, मिसेस डॉर्लिन ने जब ये बात नोटिस कर ली कि मैं उनके ग्रीन कार्डिगन को देख रही हूँ, तो उनको पता लग गया ओ ये तो समझ जाएगी, तो फिर से थोड़ा सा जाकर के छुप गई, है ना। I was looking at the cardigan and half hid herself. उन्होंने अपने शरीर को फिर से आधा छुपा लिया, फिर गेट के पीछे भाग गई, इतनी बड़ी डरपोक है। Behind the door, but I knew now that it was I was right. लेकिन अब मुझे पता चल गया था कि मैं बिल्कुल सही घर पर आई हूं, यही मिसेस डॉर्लिन है, इनको मैं याद दिलाती हूं कि मैं कौन हूं। Well you knew my mother I asked. तो मैंने उनसे कहा आप मेरी मम्मा को जानती हैं। ये जो बच्ची है ना, मिसेस एस की डॉटर बोल रही है मिसेस डॉर्लिन से कि आप मेरी मम्मी को जानती हैं, आप मेरी मम्मा को जानती हैं। Have you come back. अब उसको याद आ रहा है, उस अब इस लेडी को क्या याद आ रहा है, अच्छा वो क्या सेड the women. तो मिसेस डॉर्लिन का अच्छा तुम लोग वापस आ गए क्या। अब उसको लगा था वॉर पे गए हैं भाई साहब, है ना, तो वॉर से वापस ही नहीं आ पाएंगे, ऐसी जगह पर ये लोग फंस गए थे, क्या पता सारे के सारे मर जाएं, लेकिन वो तो बच गई। Have you come back see the woman asked. तो औरत ने पूछा क्या तुम वापस आ गई, तो कहती है I thought that no one had come back. मुझे लगा कि कोई भी वापस नहीं आएगा क्योंकि इतना खतरनाक वॉर हुआ था। तो उसने क्या बोला लड़की ने, ओनली मी, केवल मैं वापस आ पाई हूं, बाकी कोई भी वापस नहीं आ पाया है, ठीक है ना। बिल्कुल मन से स्टोरी को पढ़ने पर ध्यान देंगे, ठीक है ना। अपने दोस्तों में शेयर वेयर कर देना, क्योंकि मैं देख पा रहा हूं कि भाई साहब शेयरिंग के नाम पर आप लोग बहुत कमजोर हो, पर कोई नहीं, नहीं शेयर करोगे तो भी तुम्हारा भला हो जाए, वो भी मुझे खुशी देगा। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे, a door open and closed in passage behind her. अब एक दरवाजा खुला और थोड़ा सा कोई और वहां से निकल करके आया। अब मस्टी स्मेल इमर्ज्ड, और जब वो दरवाजा खुला तो एक स्टेल यानी बासी सी स्मेल भी आ रही थी मुझे। I regret I can not do anything for you. और उस लेडी ने क्या बोला मुझसे कि मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती हूँ। I have come here Specially on the train I wanted to talk to you for a moment. तो मैंने उससे क्या बोला, मैं यहाँ पर कौन है, मैं यहाँ पर लगातार मिसेस एस की डॉटर है। तो मिसेस एस की डॉटर ने बोला मैं यहाँ पर आपसे मिलने स्पेशली ट्रेन से आई हूँ, ठीक है ना, मैं बस आपसे थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ। It is not convenient for me now said the woman. तो उस लेडी ने क्या किया, मेरे लिए अभी कन्वीनियंट नहीं, मुझे कुछ काम है, बाद में आना, ठीक है ना, उसको टरका दिया, टाल दिया। I can't see you another time, कभी और बात करना। ऐसा लग रहा है जैसे भिखारी हो, जिसका सामान तुम यूज कर रही हो मिसेस डॉर्लिन, उसी की लड़की आई है और वो तुमसे सामान लेने आई है, तो तुमको भी समझ में आ रहा है कि सामान ले लेगी हमसे वापस, इसीलिए उसकी चौंक ले लुपुर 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 हो रही है, उसीलिए उसने बोल दिया क्या कि बाद में आना, मुझे अभी काम है, मैं नहीं बात कर पाऊंगी। इस तरीके से बिहेव कर रही है बदतमीजों के तरीके। She nodded and cautiously closed the door as though no one inside the house should be disturbed. और उसने मुझसे कहा क्या, उसने मुझसे क्या बोला, बस nodded, कुछ बोली भी नहीं, बस अपना सर ऐसे हिला दिया और दरवाजा बंद कर दिया, और इस तरीके से दरवाजा बंद किया कि जो भी घर के अंदर उसको पता ना चले कि कोई बाहर आया भी था। ठीक है, आगे देखते हैं, आगे आगे। I stood where I was on the step, मैं वहीं पर खड़ी रही जहां पर मैं खड़ी थी, मैं बिल्कुल हिली नहीं अपनी जगह से। The curtain in front of the bay window moved, और जो पर्दा था, कर्टेल बोले तो अरे पर्दा गिरा रे बरेली के बाजार में, तो भैया पर्दा क्या हुआ, क्या पता चला भैया, जो कर्टेल था in front of the bay window. अब बे विंडो क्या होती है बेटा, अब जैसे कि ये घर है तो घर के बगल में नहीं जो विंडोज होती है, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं बेटा, इन्हीं को हम बोलते हैं बे विंडो, है ना बच्चे। वो जो साइड में विंडोज लगी होती है घर में, उनको हम क्या बोलते हैं, बे विंडो। अब हुआ क्या कि बे विंडो का कर्टेल हटा और किसी ने देखा, समवन स्टेयर्ड एट मी, किसी ने मुझे अंदर से देखा। And would then have asked what I wanted, oh nothing, the woman would have answered it was nothing. और शायद उसने पूछा होगा उस लेडी से, मिसेस डॉर्लिन से, कि वो कौन थी, क्यों आई थी, तो मिसेस डॉर्लिन ने शायद कहा होगा कुछ नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है ना, किसी लिए भी नहीं आई थी, ऐसे ही। तो I looked at the name plate again, फिर से मैंने क्या देखा, फिर से मैंने नेम प्लेट पर अपनी निगाह डाली, तो नेम प्लेट पर क्या लिखा हुआ था, डॉर्लिन is said. जो नेम प्लेट था उस पर क्या लिखा हुआ था, नेम प्लेट पर लिखा हुआ था Darlene in blank letters on white enamel. किस पर, एक व्हाइट इनेमल पर लिखा हुआ था काले कलर से। इनेमल क्या होता है बेटा, इनेमल एक सब्सटेंस होता है जो कि शाइनी होता है, है ना, आ शाइनी सब्सटेंस आप बोल सकते हो, वो इनेमल है, ठीक है ना। इनेमल क्या हो जाएगा, एक शाइनी सब्सटेंस को आप क्या बोल सकते हो बच्चे, enamel. And on the jamb a little a bit higher, and on the jamb मतलब side post of a window. Jamb का मतलब क्या है यहाँ पर, जैम का मतलब है side post of the window. अब जैसे विंडो है तो विंडो के बगल में थोड़ी सी जगह होती है, वहीं पर जैम बोला जा रहा है। अ बिट हायर, थोड़ा सा ऊंचाई पर, the number 46। मैंने क्या देखा, घर का नंबर क्या था, नंबर 46। जिस सेक्टर में मैं रहता हूं वो भी 46 है और इस नंबर, इसका घर का नंबर भी नंबर 46 है। युगल पाठक, गुड इवनिंग बेटा। चलो आगे बढ़े भाई, आगे बढ़ते हैं। एज I walk, किसी को कोई क्वेश्चन तो नहीं पूछना है भाई, स्टोरी में फील आ जाता है, बट अभी कोई ऑनलाइन नहीं, कोई बात नहीं बेटा, किसी और के ऑनलाइन होने से क्या फर्क पड़ता है, तुम ऑनलाइन हो, तुम पढ़ रहे हो, that's the all thing, that's the matter, right. चलो दूसरों से कभी फर्क मत डालो कि एक बच्चा है 100 बच्चा है, तुम्हें बेटा अब देखो, मान लो कल को कोई वैकेंसी आएगी, वहां पर 3000 सीट्स हैं और कोई कह दे यार बहुत कम सीट्स हैं, पर भाई एक ही सीट तो चाहिए। तो अगर मैं क्लास पढ़ा रहा हूं तो आपको सिर्फ ये ध्यान देना मैं पढ़ रहा हूं कि नहीं, आप बाकी कोई क्वेश्चन तो है नहीं कि कई सारे लोगों में आपको कंपीट करना है, ऐसा कुछ होगा तो बच्चे और आ जाएंगे, ठीक है ना। अभी तो सीखने का मकसद है, जितने लोग सीख जाओ, जो भी सीख जाओ अच्छा है। और मेरी क्लास में आके हाई हेलो नहीं किया करो, जय हिंद से नीचे बात नहीं करते, ठीक है ना, जय हिंद किया करो, ठीक है जी। चलो आगे आ जाओ। As I walk slowly back to the station I thought about my mother. अब जब मैं धीरे धीरे स्टेशन की तरफ वापस जा रही हूँ, क्योंकि जो मिसेस एस की डॉटर है, कौन है ये जो मिसेस एस की डॉटर है, कहाँ से आई है ये? कहीं दूसरी जगह से आई, उसका नाम तो नहीं पता। और आई कैसे बेटा? ट्रेन से आई है, थोड़ा सा टाइम लेकर के इसकी ट्रेन से इसको वापस भी जाना है। अब जब ये घर गई है ना मिसेस डॉर्लिन के, तो मिसेस डॉर्लिन ने तो भाई साहब भगा दिया। मिसेस डॉर्लिन ने तो कह दिया कि बाद में आना। अब ये वापस जा रही है कहाँ पर? ट्रेन की तरफ, स्टेशन की तरफ। अब जब ये वापस जा रही तो इस रास्ते में इसको अपनी मम्मी की याद आती है, who had given me the address years ago, जिन्होंने इसको address बताया था कई सालों पहले। किसका? मिसेस डॉर्लिन का। It had been in the first half of the war. और ये कब हुआ था? जब first half of the war चल रहा था, यानी कि वॉर का पहला हाफ वाला पार्ट चल रहा था। I was home for a few days, मैं घर आई थी कुछ दिनों के लिए जब मैं छोटी थी। And it struck me immediately that something or other about the rooms had changed. और मैंने आते ही घर में ये जान लिया इमीडिएटली कि घर में कुछ चेंजेस हो गए हैं ना, अबाउट the rooms, कि भैया घर में कुछ चेंजेस है, कुछ बदला बदला सा लग रहा है। I missed various things, मुझे लग रहा था कि घर में कुछ सामान नहीं है। ये बेटा फ्लैशबैक की स्टोरी बता रही है अब, है ना। जब इसने बोला कि अब मुझे मम्मी की याद आ रही है, तो अभी फ्लैशबैक चल रहा है कि भैया जब मिसेस डॉर्लिन आती थी सामान ले जाती, तो पुरानी कहानी अभी वापस आ गई है। I was home for few days, है ना, जब मैं घर पर थी, बहुत समय पहले की बात है जब मैं घर पर आई थी, ठीक है ना, तब मुझे कमरे में चीजें कम कम लग रही थी। My mother was surprise, और मेरी मम्मी सरप्राइज हो गई थी, यार ये इतनी सी बच्ची है, इसको इतनी जल्दी कैसे समझ में आ गया कि घर में चीजें मिसिंग है। Should have notice so quickly. Then she told me about Mrs Darlene. तब मेरी मम्मी ने मुझे मिसेस डॉर्लिन के बारे में बताया था, हैशटैग चुट्टी के बारे में बताया था। बोलते हैं ना कोई चोरी करता है लड़का तो उसको है चुट्टा है एक नंबर का, और कोई लड़की चोरी करती है चुट्टी है, बच के रहना इससे। तो मिसेस डॉर्लिन यानी कि चुट्टी। तो आप पूरे के पूरे चैप्टर में इनको चुट्टी बोलने वाले हैं। तो I had never heard of her, apparently she was an old acquaintance of my mother. मैंने कभी उनके बारे में नहीं सुना था, शायद वो मेरी मम्मी के पुराने जान पहचान की होंगी। अक्वेंटेंस का मतलब होता है जान पहचान। Whom she hadn't seen for years, जिनसे वो कई सालों से नहीं मिली थी। तो she had suddenly turned up and renewed their contact, है ना, और एकदम से इन दोनों की दोस्ती फिर से हो गई थी, मेरी मम्मी और मिसेस डॉर्लिन की, और इनका जो कॉन्टैक्ट था वो फिर से रिन्यू हो गया था। Since then she had come regularly, और तब से वो रोज घर पर आया करती थी, ठीक है जी। आगे, every time she leaves here she takes something home with her, और जब जब वो मेरे घर आती थी अपने साथ कुछ ना कुछ ले जाती थी, ठीक है। सेड my mother, मेरी मम्मी ने बताया, she took all the table silvers in one go, वो पूरा का पूरा जितनी भी टेबल सिल्वर्स थी वो एक बार में सारी अपने घर ले गई थी। अच्छा क्यों ले गई थी अभी पता चलेगा। And then the antique plates that hung there, और फिर उसके बाद जितनी भी एंटीक प्लेट्स थी मेरे घर में वो भी वो ले गई थी, जो भी टंगी हुई थी दीवारों पर, ठीक है, ये भी बात समझ में आती है।
और बताया जाए, she had trouble lugging those large vases. अब भाई साहब उनको दिक्कत हुई होगी जब वो बड़े बड़े वासेस को हमारे घर से ले गए। बड़े बड़े वास नहीं होते हैं जो काफी ऊंचे ऊंचे से, तो लगिंग का मतलब कैरिंग, लगिंग का मतलब क्या है पर लगिंग का मतलब है कैरिंग अ हैवी ऑब्जेक्ट। अब जब वो इतने भारी भारी वॉसेस को, बड़े बड़े वॉसेस को ले गई होंगी तो उनको दर्द तो हुआ ही होगा, है ना। Lugging those large vases and I am worried she got a crick. और मैं इस बात से चिंतित हूं कि शायद उनके पीठ में ना मसल में क्रैक भी आ जाता होगा। क्रिक का मतलब क्या है? Cramp in muscle. Cramp, crick का मतलब क्या है? क्रैम्प इन मसल, ठीक है। मुझे ये भी लगता है कि शायद उनकी मसल में क्रैंक भी आ जाता होगा फ्रॉम the crockery. कहाँ? Lugging those large vases and I am worried that she got a crick in her back from the crockery. My mother shook her head pityingly. और मेरी मम्मी ने उनका जो सर है अच्छे से थपथपाया था पिटी में, दया में, कि देखो इतना भारी भारी सामान ले जा रही है। अब क्योंकि सर क्या आप हमारे नोटिस लिखना सिखा देंगे? बिल्कुल सिखा देंगे बेटा, क्यों नहीं सिखा देंगे। प्रतीक्षा, और किसी को कोई क्वेश्चन तो नहीं? क्वेश्चन नहीं है, बस क्वेश्चन होता है तो फिर मेरा ध्यान ज्यादा चला जाता है। आगे आइए बच्चे। Lugging those vases and I am worried she got a crick in her back from the crockery. My mother shook her head pityingly. I would never have dared ask her. मेरी कभी हिम्मत भी नहीं हुई होगी उनसे पूछने की, है ना। I would have never dared ask her. She suggested it to me herself, है ना। मैं तो उनसे कभी पूछ भी नहीं सकती थी मिसेस डॉर्लिन से कि क्या आप मेरा सामान अपने घर पर ले जा सकती हैं, लेकिन उन्होंने खुद मुझसे कहा था कि मैं आपका सामान ले जाती हूँ। She even insisted, उन्होंने तो बल्कि इंसिस्ट किया था कि मैं आपका सामान अपने घर पर ले जाती हूँ। और क्या रीजन दिया था? She wanted to save all my nice things. वो जो मिसेस डॉर्लिन है ना बेटा, वो अपनी बच्ची को बता रही है, मिसेस एस मिसेस डॉर्लिन के बारे में अपनी बेटी को बता रही हैं कि जो मिसेस डॉर्लिन है ना, उन्होंने मुझसे कहा कि मैं आपका सामान ले जाती हूँ, आपका सामान सेव कर लूंगी, क्योंकि आप यहाँ पर क्या है, आप तो यहूदी हैं, आपके ऊपर अटैक हो सकता है, आपका सामान चोरी किया सकता है, लेकिन मैं तो नहीं हूँ, तो मैं आपका सारा सामान अपने पास रख लूंगी और जब आप आओगी वापस तो मैं दे दूंगी। तो if we have to leave here we shall lose everything she says. और उन्होंने मुझसे कहा कि अगर हम लोगों को यहाँ से जाना पड़ा तो हमें सारी चीजें अपनी खोनी पड़ेंगी, सारी चीजें हमारी चली जाएंगी और कोई भी हमारी मदद नहीं कर पाएगा। आगे बढ़ते हैं बच्चे। Have you agreed with her that she should keep everything? I asked, as if that's necessary, my mother. तो मैंने जब अपनी मम्मी से पूछा कि क्या आप उनकी बात मान गई, क्या आपने उनसे पूछा कि वो अच्छे से सामान रखेंगी कि नहीं रखेंगे हमारा, तो my mother cried, मेरी मम्मी ने चिल्ला के गुस्से में बोला, क्या बोला, it would simply be an insult to talk like that. ये एक तरीके की इंसल्ट होगी अगर मैं उनसे पूछूं। एक तो अपना सामान लेकर के जा रही है सेव करने के लिए, इतना भारी भारी सामान उठा के ले जाती है बेचारी, और मैं उनसे पूछूं मेरा सामान सही से तो रखोगी ना, ये तो इंसल्ट होगी ना, ऐसे तो नहीं पूछना चाहिए ना किसी से, ठीक है। And think about the risk she is running, और ये भी तो सोचो बेटा कितना रिस्क ले रही है वो, है ना, बड़े बड़े सामान ले आती। Each time she goes out of the door with a full suitcase of bag, जब जब वो घर से बाहर जाती है एक भारी भरकम सूटकेस को ले जाती हैं। अब पता चला कोई आदमी देख ले जो वॉर कर रहा है, वो भी तो ये सोचेगा ना कि ये भी हमारे साथ मिली हुई है, पर वो तो नहीं सोच रही, वो तो हमारी हेल्प कर रही है, तो ऐसे कैसे पूछ सकते हैं कि आप हमारे सामान को अच्छे से रखोगे कि नहीं, ठीक है। अच्छा चलो समझते हैं यहाँ तक। My mother seemed to notice that I was not entirely convinced. मेरी मम्मी जो थी वो उनको ऐसा लग रहा था कि मैं पूरी तरीके से कन्विंस नहीं हुई हूं उनकी बात से। She looked at me reprovingly and after that we spoke no more about it. और उसके बाद उन्होंने मुझको घूरा, है ना, कभी मम्मी लोग नहीं घूर देती हैं कि अब दोबारा तुमने ये बात पूछी तो इतना कचरेंगे, तो वैसे ही उन्होंने उनको घूरा मिसेस एस ने अपनी डॉटर को। और फिर उसके बाद इन दोनों ने कभी इस बारे में बात नहीं की कि मिसेस डॉर्लिन सामान क्यों ले जा रही हैं, क्या वो वापस देंगी, वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है जी, मम्मी ने डरा दिया, अब कैसे बात करें बेचारी। आगे, Meanwhile, I had arrived at the station without having paid much attention to things on the way. और साथ ही साथ, meanwhile यानी कि साथ ही साथ मैं कहाँ पहुंच गई, मैं स्टेशन पहुंच गई, ज्यादा चीजों पर, इन सभी चीजों पर ध्यान देते देते। I was walking in familiar places again for the first time since the war. और मैं उन्हीं रस्तों पर वापस से चल रही थी, वापस से रोम कर रही थी, वहीं रस्तों से जा रही थी जहां मैं वॉर के पहले जाया करती थी, खेला करती थी। But I did not want to go further. लेकिन अब मैं ज्यादा इन सब चीजों पर ध्यान नहीं देना चाहती हूँ, क्योंकि I didn't want to upset myself, क्योंकि मैं अपने आप को दुखी नहीं करना चाहती हूँ। यहाँ से मेरी यादें जुड़ी हैं, मेरी मम्मी की यादें जुड़ी हैं, हम लोगों को यहाँ से जाना पड़ा था क्योंकि यहाँ पर वॉर हो गया था। तो ये जितनी भी यादें हैं, जितनी भी गलियां हैं, ये चौबारे हैं, मुझे दुख दे रहे हैं। मैं जब सोच रही हूँ तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे बैड फील हो रहा है। ठीक है ना बेटा, आगे दे दें, आगे देखते हैं। Myself with the sight of streets and houses full of memories from a precious time. I didn't want to upset myself. मैं अपने आप को अपसेट नहीं करना चाहती थी। विद the site, जो भी मुझे देखने को मिल रहे, जो भी नजारे हैं स्ट्रीट्स के, and houses full of memories from a previous time, जो मेरा भूतकाल था जब मैं छोटी थी, वो जितनी भी चीजें थी मुझे याद आ रही थी अच्छे तरीके से, तो मैं इन चीजों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना चाहती हूँ। आरुष बोल रहा है क्लास कब शुरू हुई थी? बेटा क्लास 7 बजे शुरू हुई थी। रिव्यू दीजिएगा ना ब्रो। बेटा रिव्यू तो नहीं दे सकते ना, 22 मिनट की क्लास का रिव्यू कैसे दे दूं तुमको, है ना, तुम्हें टाइम से आना चाहिए था। और कोई बात नहीं अगर तुम्हें लेट हो गए हो, मैंने देखो ग्रुप पर भी बताया था आज क्लास 7 बजे होगी, और अगर तुम लेट हो गए हो तो एक बार यहां से क्लास मत देखो, क्लास को शुरुआत से देखना शुरू करो। तुम जब भी क्लास देखो लाइफ के चक्कर में मत रहो। अगर तुम लेट आए हो तो फिर शुरुआत से क्लास देखो, ताकि तुम्हें यह ना कहना पड़े कि 22 मिनट का रिव्यू दो। रिव्यू में नहीं समझोगे बेटा, एक एक चीज को डिटेल में समझो, तभी अच्छे मार्क्स आएंगे, तभी आंसर लिख पाओगे। ठीक है ना। मैं हमेशा बोलता हूं किसी भी चैप्टर का एक्सप्लेनेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी समरी जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉन्ग आंसर्स हो चाहे शॉर्ट आंसर्स हो, अगर कुछ नहीं आता है और समरी आती है, एक्सप्लेनेशन आता है, तो आप आंसर कम से कम बना तो लोगे अपने आप से। और अगर आपने एक्सप्लेनेशन ही नहीं देखा, केवल क्वेश्चन आंसर देख करके आ गए हो, तो बेटा बहुत दिक्कत होती है। मैं भी तो आपकी तरीके कभी इंटर में था, हाई स्कूल में था, फर्स्ट ईयर में था, तो मैं भी समझता हूं कि अगर आप चैप्टर नहीं पढ़ोगे तो दिक्कत होगी। तो चैप्टर को शुरुआत से देखो, है ना बेटा। चलो आ जाओ आगे बढ़ते हैं। बेटा निशा यादव 12th class बच्चा आज नहीं आएगी, 12th class कल भी नहीं होगी, कल तो छुट्टी है, परसों है ना, अब अगले टर्न पर होगी बेटा। ठीक है बच्चा निशा, चलो आगे देखते हैं बच्चों। मीनवाइल आई यहां तक हो गया, अपसेट नहीं करना चाहती थी, ठीक है, बात समझ में आ गई। आगे, in the train back I saw Mrs Darling in front of me. अब जब मैं ट्रेन के पास थी तब मैं दोबारा से वही सब याद कर रही हूँ कि मैंने मिसेस डार्लिंग को दोबारा देखा था।
I had the first time I met her, है ना, जैसे कि मैं उनसे पहली बार मिली हूँ। It was the morning after the day my mother had told me about her, और ये उसी मॉर्निंग की बात है, है ना, जब मेरी मम्मी ने उनके बारे में बताया था। I got up late, अभी उस दिन की बात बता रही जब वो मिसेस डॉर्लिन से पहली बार मिली थी। मैं सुबह देर से उठ करके उठी थी, सो करके उठी थी, कमिंग डाउन स्टेयर्स, और सीढ़ियों से नीचे आ रही थी। तभी I saw my mother about to see someone out, तभी मैं देखा कि मेरी मम्मी जो है किसी को सी ऑफ कर रही थी, किसी को दरवाजे पर खड़े होकर के बाय बाय कर रही थी, उनको भेज रही थी। A woman with a broad back, और वो एक जो लेडी थी उनकी जो बैग थी, जो उनका कमर थी काफी ज्यादा चौड़ी थी, ब्रॉड बैक थी। There is my daughter, और मेरी मम्मी ने क्या, she beckoned to me, beckon का मतलब क्या होता है, सिग्नल। मेरी मम्मी ने मेरी तरफ सिग्नल करके बोला था वो मेरी डॉटर है, ठीक है ना, वो मेरी बेटी है। तो there is my daughter, मेरी मम्मी ने उनको बताया मिसेस डॉर्लिन को कि वो मेरी डॉटर है। The woman nodded and picked up the suitcase under the coat rack, और उस वुमेन ने क्या किया, नॉड किया, यानी कि हामी भरी कि हाँ ठीक है, जान लिया तुम्हारी बेटी है, और उसने पिकअप कर लिया, क्या उठा लिया सूटकेस को जो कि रखा था कोट रैक के नीचे। ये देखो सूटकेस रखा है कोट रैक के नीचे, तो इस सूटकेस को उठा लिया और वहां से उठा के चल दी, ठीक है ना। ये कोट रैक है, यहाँ पर कोट है और यहाँ पर ये सूटकेस रखा है, ये सूटकेस, ये सूटकेस, तो इनमें से किसी एक को उठाया और वहां से उठा करके चल दी। Does she live far away, मैंने अपनी मम्मी से पूछा कि वो कहीं दूर तो नहीं रहती हैं। I asked, मैंने पूछा, seeing the difficulty she had going out of the house with the heavy case, क्योंकि मैंने जब देखा इतना भारी सूटकेस है, बेचारी परेशानी से उठा करके ले जा रही हैं और अगर दूर जाना होगा तो कैसे ले जाएंगे, तो इसलिए मैंने मम्मी से पूछा कि पास में ही रहती हैं क्या। तो मेरी मम्मी ने क्या बताया, इन मार्कोनी स्ट्रीट, ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए भैया जगह का नाम क्या था, है ना, इन मार्कोनी स्ट्रीट। मम्मी ने बताया मार्कोनी स्ट्रीट में रहती हैं। एंड my mother ये भी बताया कि कौन सा हाउस नंबर है, हाउस नंबर 46, है ना। और ये भी बोला रिमेंबर that, इस घर के नंबर को याद कर लो, इस address को याद कर लो। तभी देखो इस चैप्टर का नाम भी क्या पड़ा है, तभी इस चैप्टर का नाम भी पड़ा है भाई साहब तुम्हारा the address, क्योंकि यहाँ पर पूरा खेल address का ही है। वॉर के पहले एक address एक माँ अपने बच्चे को बताती है, अपनी बेटी को बताती है, और जब वॉर खत्म हो जाती है तब तक उसकी माँ नहीं रह जाती है, माँ की मृत्यु हो जाती है, वो बच्ची अपने सामान को उस address पर लेने जाती है। तो यहाँ पर address का काफी ज्यादा रोल है, इसीलिए चैप्टर का नाम भी पड़ा है address, पता, ठीक है ना। आगे बढ़े, वेरी गुड बेटा। पंकज क्रिकेट अभी बताया ना, क्लास 12th की कब होगी, क्लास 12th की होगी अब नेक्स्ट टर्न पर। आज 11th की क्लास है। बेचारे 11th वाले तुम लोगों के चक्कर में दो दो दिन सफर कर लेते हैं, तुम्हारे लिए लगातार क्लास लगा देता हूं मैं, ठीक है ना। हालांकि 11th वाले बच्चों से वो प्यार, वो चीजें नहीं मिल पाती हैं मुझे, पर even though being a teacher, being a भैया, मेरा उद्देश्य यही है कि चाहे वो 11th के हो चाहे वो 12th के हो, सभी बच्चे सीखे, सभी बच्चे आगे बढ़े। हालांकि ये लोग शेयर नहीं करते, अभी बच्चे हैं छोटे, समझेंगे धीरे धीरे। <laughs> आगे आ जाओ। I had remembered it, और मैंने उसको याद कर लिया था। अच्छा तुम बार बार सोच रहे हो ये क्यों लिखा हुआ है साइड में ना S743, ये बच्चा उन सभी बच्चों के लिए है जो क्लास 11th या क्लास 12th में है। तो अगर उनको कोई भी बैच लेना है, क्योंकि आपके हाफ ईयरली पास आए गए, फिर 12th में आपको जाने वाले हो, तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर आपके कोई बड़े भाई बहन है तो 12th के लिए बेटा इग्नाइट बैच है, है ना। और अगर आप लोग फर्स्ट ईयर में ही हो तो आपके लिए श्रेष्ठ बैच है, है ना। तो आप लोग इन बैचेस में जाके इनरोल कर सकते हैं। और अगर आप S743 code लगाओगे, खास करके अभी जब रक्षाबंधन है, तो आपको फ्लैट 20% का डिस्काउंट मिलेगा, है ना। अगर कोर्स 3000 का है तो 2500 के से भी कम का हो जाएगा। तो इसलिए आप लोग इस कोड को लगा करके बैच को जरूर ले लेना, क्योंकि आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगा। रोज 2-2 घंटे की क्लासेस होती हैं और बहुत ही डिटेल्ड क्लासेस होती हैं बेटा। पेड में जो बच्चे हैं वो लोग जानते हैं, अगर कोई होगा इनमें से तो आपको बता पाएगा, ठीक है बेटा। चलो भैया, ग्रुप कैसे ज्वाइन करें? हाँ बेटा, ग्रुप ज्वाइन करने का एक ही तरीका है, मुझे मेल कर देना। और मेरी मेल आईडी I think आप सभी को पता होगी, नहीं पता है तो मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ। मेरी मेल आईडी है आदित्य ADITYA, फिर डॉट लगा देना, फिर तिवारी लिखना TIWARI, फिर @ लगा देना, फिर लिख देना अड्डा ADDA, और फिर 247 और लास्ट में .com लगा करके ये हो गया मेरा ईमेल address. इस पर तुम कंपोज कर देना मेरे को ईमेल और आपको मैं रिप्लाई कर दूंगा या फिर आपको मैं ऐड कर लूंगा जिस भी ग्रुप में करना होगा। फर्स्ट ईयर है इंटर वाले, तीन चीजों का ध्यान रखना, अपना फोन नंबर, अपना नाम और अपनी क्लास। साथ में ये भी बताना YT student हो या पेड स्टूडेंट हो। बस तीन डिटेल्स चाहिए मुझे, उसके अलावा मैं फिर ग्रुप में नहीं कर पाता हूँ ऐड जब तक मेरे पास ये तीनों डिटेल्स नहीं होती हैं। आगे बढ़े भाई, चलो बढ़ते हैं फिर। But I have waited long time to, हाँ I remembered it, but I had waited a long time to get there. लेकिन मैं वहां जाने के से पहले मैंने बहुत समय बिता दिया। मैं सोच रही थी कि शायद वो मिसेस डॉर्ली ने कॉल करेंगी, किसी तरीके से कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगी कि अपना सामान ले लो अगर तुम लोग सही हो, लेकिन उन्होंने कभी ऐसी कोशिश ही नहीं की। और मैंने भी काफ़ी टाइम लगा दिया, क्योंकि शुरुआत में इनिशियली आफ्टर the liberation, जब हम लोग आज़ाद हुए, I was absolutely not interested. मैं बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थी अपने सामान में और मैं डरी हुई भी थी। I was afraid also, यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि in the all that stuff and naturally I was also rather afraid of it. और मैं डर रही थी कि उसी जगह पर जाना जहां पे वॉर शुरू हुआ था और अभी भी डर मेरे दिमाग में छाया हुआ है, तो मैं थोड़ा डर रही थी उस जगह पर वापस जाने से। आगे देखते हैं, अफ्रेड ऑफ बीइंग कन्फ्रंटेड। और मेरे अंदर डर था बीइंग कन्फ्रंटेड, मैं मतलब उसी सब सामान को वापस से देखना पड़ेगा जिसका कनेक्शन मेरी मम्मा के साथ है, जिसका कनेक्शन मेरे बचपने से है, जिससे बहुत गंदी गंदी यादें जुड़ी हैं कि मुझे वहां से भागना पड़ा है ना अपनी मम्मी के साथ, मेरी मम्मी अब नहीं रही, वो सामान कितना अच्छे से रखती थी और मैं बस उसी सामान के पास अगर जाऊंगी तो मुझे बुरा लगेगा, है ना। मैं डर रही थी कि उन चीज़ों से कैसे सामना करूंगी, उन चीज़ों को कैसे देखूंगी, ठीक है ना। तो after of being confronted with things that had belonged to a connection that no longer existed, which were hidden away in cupboards and boxes and waiting in vain until they were put back in their places back. और वो जितना भी सामान है वो जहां पर भी है वो वेन में, यानी कि वो सबका सब व्यर्थ है जब तक वो अपनी जगह पर नहीं पहुंच जाता, जब तक वो सही तरीके से जैसे मेरी मम्मी रखती थी घर पे वैसे लग नहीं जाता, हर एक चीज वैसी की वैसी, तब तक सब कुछ बेकार है। बेटा विनीत हेलो, केसर सोनबोयर हेलो। बेटा आपसे अब से क्या करना भैया, अब से केवल एक ही चीज़ का ध्यान रखना, क्या जय हिंद बोलने की कोशिश करना। अच्छा एक बच्चा क्या हो गया भाई, भैया को मेल कर देना भैया तुम्हें। आरुष कौन है भाई? सुब्ज के नहीं करूंगा जा भाड़ में। ओह <laughs> ये क्लास में यूज करने वाली लैंग्वेज तो नहीं है बेटा, भाड़ में जा। वैसे ठीक है, हम सभी बोलते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन तब भी थोड़ा सा बेटा कर्टसी फॉलो करनी होती है ना, थोड़ा सा प्यार मोहब्बत से बात करनी होती है, जेंटल रहना होता है, क्योंकि अल्टीमेटली जैसे बात हम लोग करते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे संस्कारों को दर्शाता है ना, कि हमारे मम्मी पापा कैसे होंगे, हमारे टीचर्स कैसे होंगे। तो अगर आप बोल रहे हो जा भाड़ में, तो इससे ये लगता है कि तुम्हारे पापा भी तुम्हारी मम्मी को भाड़ में जा, चल निकल यहाँ से। तो ऐसा नहीं करना है ना बेटा, फिर आपके प्रति गलत इंटेंशन जाता है। आप तो सभ्य समाज के बच्चे हैं ना बेटा, तो अच्छी तरीके से बात करो, वरना आपकी बात करने से लोग ये समझ लेंगे कि आपके घर में भी ऐसे ही कुछ होता होगा, और ये गलत बात है। अपना हम लोग क्या सोचते हैं, हम लोग जब बाहर निकलते हैं तो अपनी अच्छी इमेज लेके निकलते हैं, ना कि अपने मुंह पे गंदगी लेकर के निकलते हैं, ठीक है ना। कभी कभी जरूरी भी होता है गंदगी के साथ रहना, लेकिन ऐसे नहीं करना है, ठीक है बच्चा, समझ रहे हो। चलो केसर सोबन और जय हिंद बेटा, शाबाश। विनीत सिंह जय हिंद। अच्छा लगता है बेटा जब तुम लोग जय हिंद लिखते हो ना, it really feels good. और संतोष रानी लोधी हेलो बेटा, जय हिंद, ठीक है। चलो और कोई समस्या किसी को? चलो भाई बढ़िया है, आगे बढ़े भाई। आप लोगों को भी किसी को सुनाना हुआ करे ना बेटा, मतलब कोई आपसे बदतमीजी से बात करे तो थोड़ा पोलाइटली समझाया करो। पोलाइटली समझाओगे ना तो ज़्यादा उसके चुलचुने काटेंगे, है ना। कभी कभी होता है, कीड़ा होता है बेटा, सुलेमानी कीड़ा, और कुछ लोगों के अंदर सुलेमानी कीड़ा कहीं छेद पकड़ के घुस जाता है, कहीं कान से, कहीं इधर उधर के छेद से, तो फिर वो सुलेमानी कीड़ा वो सुलसुलाता रहता है उनको, लगातार कुछ उल्टा सीधा बोलेंगे, क्लास में डिस्टर्बेंस क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, दूसरे बच्चों को बुली करेंगे। ये भूल जाते हैं कि वो भी इसी भारत माता की संतान है, है ना। हम सभी कहीं ना कहीं एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो थोड़ा ध्यान रखना है। <laughs> ईमेल गलत बता रहा है बेटा, aditya.tiwari@adda247.com यही ईमेल है बेटा, ठीक है। चलो आगे बढ़े। किसी से भी हो बेटा, english मीडियम हिंदी मीडियम, ये तो सभी का सेम है। संतोष रानी लोधी बेटा हेलो नहीं जय हिंद लिखना है, ठीक है, जय हिंद बच्चा। चलो हेलो हेलो करके क्या मिलेगा 3 बार, है ना। पढ़ने पर ध्यान देते हैं और क्वेश्चन है तो पूछ लो। आगे आ जाते हैं, आगे क्या है तो which had endured all those years because they were things, है ना। उन सभी चीजों ने भी शायद, अब चूंकि वो चीजें हैं तो उन्होंने इंड्योर नहीं किया होगा, यानी कि वो दर्द नहीं सहा होगा जो दर्द मैंने सहा है उन सभी चीजों को देखने का, क्योंकि वो मेरी मम्मी से रिलेटेड है सारी की सारी चीजें, ठीक है। आगे आ जाते हैं, आगे देखो, but gradually everything became more normal again, लेकिन धीरे धीरे सारी चीजें नॉर्मल होती जा रही हैं, क्योंकि अब जब वॉर हो चुका है खत्म तो अब चीजें नॉर्मल हो रही हैं, लगातार तो नहीं। मान लो किसी के घर पे कोई मर भी जाता है तो क्या हम लोग पूरी जिंदगी उसका दुख मनाते हैं? नहीं, महीने 2 महीने, साल 2 साल कमी खटकती है, उसके बाद चीजें नॉर्मल होने लग जाती हैं। तो वही अब वॉर खत्म हो चुका है, चीजें नॉर्मल हो रही हैं। Bread was getting to be lighter colour. अब ये लाइन क्यों बोली गई, इसको समझने की कोशिश करो।
पहले के समय में देखो उनको जो आटा होता है ना, जो आटा, आटे का जो ऊपर वाला पार्ट होता है हस्क, जिसको आप मम्मी घुन से छान के निकाल देती हैं और अलग रख देती हैं, उसकी उन लोगों को ब्रेड मिलती थी जो लोग वहां पे वॉर में थे, ठीक है ना। तो अब जब खराब ब्रेड मिलती थी, अब उनको अच्छी ब्रेड मिलने लगी। वो ब्राउन होती थी काफी, लेकिन अब वो लाइट ब्राउन होने लगी, यानी कि अब उनकी क्वालिटी अच्छी होती चली जा रही है। ये बताने की कोशिश कर रही है that bread was getting to be lighter colour, there was a bed you could sleep in under, है ना, क्या लिखा है भाई, unthreatened, sorry, a room with a view you were more used to glancing at each day। और अब आपको एक बेड भी मिला हुआ है वहां पर कि आप रह सको, वहां पर सो सको बिना डरे किसी चीज के। और आपकी जो विंडो है वहां से आपको वॉर की फोटोज नहीं दिखेंगे, वहां से आपको लड़ते हुए लोग नहीं दिखेंगे, बल्कि शांति दिखेगी, उगता हुआ सूरज दिखेगा, चहचहाती चिड़िया दिखेंगी, खेलते हुए बच्चे दिखेंगे। तो अब ये सारी चीजें नॉर्मल होती चली जा रही हैं रोज के रोज, ठीक है बेटा। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। Used to glancing at each day, and one day I noticed I was curious about all the processions that must still be at that address। और फिर मुझे लगा कि चलो अब अपने सामान को वापस लेने चलते हैं जो भी उस address पर मेरी मम्मी ने दे रखा है, उनको आंटी को दे रखा है। I wanted to see them, touch और रिमेंबर। मैं अपनी सभी चीजों को क्या करना चाहती थी, देखना चाहती थी, मैं उन सभी चीजों को टच करना चाहती थी, फील करना चाहती थी, उन सभी चीजों को टच करके अपनी माँ के अपने प्रति प्यार को, मेरी मम्मी के टच को, मेरी मम्मी के फील को मैं महसूस करना चाहती थी, ठीक है। आगे, आफ्टर my first visit, मेरी फर्स्ट विजिट के बाद, मेरी पहली विजिट के, मेरी जब मेरी पहली विजिट क्या हो गई, फ्यूटाइल हो गई, यानी कि वेस्ट हो गई, बर्बाद हो गई, है ना। To Mrs Darling's house I decided to try a second time. मैंने सोचा मैं दोबारा एक बार जाकर के देखती हूँ। Now a girl of about 15 opened the door to me, और इस बार एक 15 साल की लड़की ने दरवाजा खोला। I asked if her mother was at home. मैंने उससे पूछा क्या तुम्हारी मम्मी घर पर है, तो उसने क्या बताया, No, my mother doesn't at my mother's doing an errand. No matter, I said I'll wait for her. तो उस बच्ची ने बताया कि मेरी मम्मी इस समय कोई काम कर रही है या कुछ जॉब या टास्क बोलते हैं बेटा एरांड को, अच्छा वर्ड है, है ना। मेरी मम्मी इस समय कुछ काम कर रही है, थोड़ी देर में आएंगी। तो मैंने बोला कोई बात नहीं, तब तक मैं अंदर वेट कर लेती हूँ, ठीक है। उसने दरवाजा खोला, बैठा ला। I followed the girl along the passage, है ना, वो जो <coughs> क्या होती है बरामदा था, मैं पैसेज को पार करके गई अंदर। An old fashion iron Hanukkah candle holder hung next to a mirror. और एक ओल्ड फैशन जो हनुका था, जो कि एक कैंडल बेरर होता है, कैंडल होल्डर होता है, वो टंगा हुआ था मिरर के बगल में। हनुका क्या होता है बेटा, ये होता है हनुका। अब हनुका जो हब्रू होते हैं ना, जो हिब्रू जनजाति के लोग होते हैं, वो इस फीस्ट को मनाते हैं। जो हिब्रू जनजाति के लोग होते हैं उनका एक त्योहार होता है, जैसे 25 दिसंबर को क्रिसमस मनाते हैं, वैसे ही दिसंबर में उनका त्योहार भी आता है, जिसमें वो लोग लाइटिंग करते हैं, कैंडल्स जलाते हैं और इस फेस्टिवल को मनाते हैं, ठीक है ना। तो तब इसका काम आ जाता है, ये जो क्या होता है, ये जो हनुका होता है। आगे देखते हैं, we never used it because, अब ये हनुका किसका था, उसी का था, उसकी मम्मा का था, मतलब उसी का हुआ है ना। We never used it, तो अपने मन में सोचे हमने इसे कभी यूज नहीं किया क्योंकि ये बहुत हैवी था, मच मोर कम्बरसम, कम्बरसम यानी कि बहुत ज्यादा अंडर मैनेज था, अनमैनेजेबल था, बहुत भारी था, इसलिए इसको मैनेज करना कठिन हो जाता था। And then a single candle stick, इसलिए लोग हनुका वाले दिन सिर्फ एक कैंडल स्टिक से काम चला लेते थे, instead of using the whole, ये लोग कैंडल स्टिक से काम चला देते थे, हनुका का यूज नहीं करते थे। लेकिन इसने देखा, उसने इसको यूज करना शुरू कर दिया, ठीक है।
आगे, won't you sit down asked the girl. तो 15 साल की लड़की ने बोला, जो मिसेस डॉर्लिन की बच्ची है, उसने कहा आप बैठना चाहोगी, बैठो। She held open the door of the living room, उसने दरवाजा खोला लिविंग रूम का। And I went inside past, और मैं अंदर गई। I stopped horrified, और मैं रुक गई, बिल्कुल सरप्राइज्ड हो गई। क्या देख करके सरप्राइज्ड हो गई? क्योंकि उस कमरे में, लिविंग रूम में जो भी सामान था वो सारा का सारा उसका सामान था। जो मिसेस डॉर्लिन है वो सारा सामान उन्होंने अपने फायदे के लिए यूज कर लिया था, अपने घर में यूज कर लिया था, जिसे उन्हें मुझे लौटाना चाहिए था, उन्हें मुझे फोन करना चाहिए था, लेकिन वो इतनी बड़ी चोटी हैं कि उन्होंने सारा सामान अपने कमरे में लगा लिया है। तो मैं हॉरिफाइड हो गई, मैं एकदम से स्तब्ध रह गई देखकर, ये क्या है, ऐसे लोग भी पढ़े हैं क्या जमाने में? बेटा विनीत ग्रामर भी पढ़ाई जाएगी भाई, अब कब पढ़ाएंगे ये तो हमें भी नहीं पता है, सच बता रहे हैं। जब तक ये चैप्टर्स नहीं हम कंप्लीट करा लेते हैं उससे पहले तो हमने ग्रामर के बारे में नहीं सोचा है बेटा। नैन्सी फील करना, ठीक है ना। नमन कौशिक हेलो हाय, नहीं बेटा जय हिंद बोलने की हो रही है, ठीक है ना, भारत के बच्चे हैं अपने। नमन कौशिक हेलो बेटा। इब्राहिम जय हिंद बेटा, है ना। चलो आगे बढ़े भाई, चलो नमस्ते मास्टर जी, नमस्ते। अमृत राणा नमस्ते बेटा, जय हिंद। सुमित फनी वीडियोस क्या कह रहे हैं, कर दिया सकर पकर आई, अच्छा सब्सक्राइब कर दिया, वेरी गुड, तुम्हारा फायदा है, बहुत अच्छे। I was in a room I knew and didn't know. अब देखो मैं एक ऐसे कमरे में थी जिसमें मैं चीजों को जानती थी और नहीं जानती थी। I was in a room, मैं एक कमरे में थी जिसमें मैं चीजों को जानती थी और नहीं जानती थी। अब इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है? अब देखो घर तो दूसरे का है इसलिए मैं उस कमरे को नहीं जानती, लेकिन सामान मेरा है सारा का सारा उस कमरे में, इसलिए मैं उस कमरे को जानती हूँ। तो इसीलिए बोल रही I was in a room I didn't knew but I knew. मैं एक ऐसे कमरे में थी जिसको मैं चीजों को नहीं जानती थी लेकिन मैं जानती भी थी। चलो बेटा क्या पूछ रहे हो? Santosh Rani Lodhi sir, who is the protagonist of the address. बेटा प्रोटेगोनिस्ट का मतलब पता है? प्रोटेगोनिस्ट का मतलब होता है हीरो, उसी का उल्टा होता है एंटागोनिस्ट, है ना। प्रोटेगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट, एंटागोनिस्ट विलन होता है, प्रोटेगोनिस्ट हीरो होता है। और मैं समझ भी नहीं पा रहा हूं, मैं मतलब वर्ड मीनिंग तो आपको बता दे रहा हूं कि भैया प्रोटेगोनिस्ट कौन है ऑफ the address. अच्छा तुम ये पूछ रहे हो भैया हीरो कौन है इस मूवी का? यार इस मूवी का कोई लीडिंग कैरेक्टर अगर बोलोगे तो ये मिसेस एस की लड़की है, ठीक है ना। मिसेस एस की लड़की जो है वही इसकी लीडिंग कैरेक्टर है, लेकिन हीरो बोल देना थोड़ा अलग होगा। स्टोरी उसी के अराउंड बात कर रही है, इसलिए लीडिंग कैरेक्टर जो है बेटा वो मिसेस एस की लड़की है, ठीक है बच्चे। संतोष रानी आगे देखते हैं, आगे बढ़ा जाए भाई, आगे बढ़े, हाँ आगे बढ़ो, आ जाओ। I found myself in the midst of things I didn't want to see again, but which oppressed me in the strange atmosphere. मैं उन सभी चीजों के बीच में थी, midst का मतलब बीच में थी, जिन्हें मैं बिल्कुल भी नहीं देखना चाहती थी, लेकिन अब ऐसे एटमॉस्फेयर में मैं देख रही हूं क्योंकि चीजों को ढंग से नहीं रखा है, धूल खा रही हैं, चीजें सील रही हैं, उनसे मॉइस्ट की बदबू आ रही है, मतलब बदतमीजी से एकदम। चोरी का सामान है भाई साहब, दूसरे का मार के बैठे हो तो कहाँ इज्जत करोगे, बस ऐसे ही लगा पड़ा इधर उधर। तो मैं एक ऐसे सिचुएशन में हूँ जहां मैं अपने सामान को देख करके ऑप्रेस बड़ा अजीब फील कर रही हूँ, मुझे अच्छा फील नहीं हो रहा है क्योंकि इस सामान को बहुत बदतमीजी के साथ, बहुत ही ज्यादा बिल्कुल पागलों के तरीके यहाँ पर कमरे में रखा गया है, ठीक है जी। चलो बच्चा क्या बोलना है भैया? सर कौन सी क्लास का है? बच्चे ये क्लास 11th का है बच्चे, इब्राहिम भाई ये क्लास 11th का है, चैप्टर नंबर 2 चल रहा है, किताब का नाम है बेटा snapshot, और इस समय हम पढ़ा रहे हैं अंग्रेजी। ठीक है बच्चा, और कुछ पूछना है? आज मेरा मूड अच्छा है, वरना इस क्वेश्चन का बहुत ही गलत तरीके से मैं आंसर देता हूं, पर कोई बात नहीं, तुम्हें नहीं पता है तो अच्छी बात है। आगे आओ। सॉरी सॉरी क्यों यार, बर्प करना कौन सा पाप है, तब भी ठीक है, कटसी होती है। और because of the tasteless way everything was arranged, और मैं शायद इसलिए भी ऑप्रेसिव बहुत अजीब फील कर रही थी क्योंकि सब कुछ बहुत ही बदतमीजी, टेस्टलेस, बिल्कुल ढंग से नहीं सजाया था चीजों को। Because of the ugly furniture और the muggy smell that hung there, और चूंकि जो भी फर्नीचर था उससे सीलन की महक आ रही है, कमरे में पानी की मॉइस्ट है, तो इन सभी चीजों की बदबू आ रही है, तो मुझे अच्छी नहीं लग रही, ह्यूमिड है, है ना, काफी ज्यादा सीलन हो रखी है। I don't know but I secretly क्या scarcely dare to look around me, है ना, मैं चाहती तो नहीं थी लेकिन मैंने एकदम डरते हुए अपने चारों तरफ देखा। The girl moved a chair, उस लड़की ने मेरी तरफ एक चेयर बढ़ा दी। I sat down, मैं बैठ गई उस पर। Started at the wooden table cloth, और मैं क्या कर रही थी, मैंने वुडन टेबल क्लोथ को देखना शुरू किया। I rubbed it, मैंने उसे रब किया। My fingers grew warm, और उसको घिसने से मेरी जो फिंगर थी वो गर्म हो गई। From rubbing I followed the lines of pattern, है ना, ये जो टेबल के ऊपर कपड़ा था ना, इस पर पैटर्न बना था, मैंने उस लाइन ऑफ पैटर्न को टच करना शुरू किया। Somewhere on the edge there should be a burn mark that had never been repaired, क्योंकि मुझे पता था ये जो टेबल के ऊपर टेबल कवर है ना वो जल गया था, और मैं जब उंगली से उसको करूंगी तो मुझे वो बर्न मार्क मिल जाएगा, क्योंकि उसको कभी रिपेयर नहीं करवाया था हम लोगों ने, तो इसीलिए उस टेबल को ऐसे करते हुए टेबल मार्क को ढूंढ रही है। ठीक है ना, आगे देखो भाई। My mother will be back soon said the girl, और उस लड़की ने बोला कि मेरी मम्मी जल्दी ही घर आ जाएंगी। I have already made tea for her, और मैंने अपनी मम्मी के लिए चाय वैसे ही बनाएगी, क्या तुम भी चाय पियोगी, तुम्हारे लिए भी बना दूं? तो will you have a cup, thank you. तो उसने पूछा क्या तुम भी चाय पीना शुरू चाहोगी, तो मैंने बोल दिया thank you, हाँ मतलब पीना चाहूंगी। आगे I looked up, मैंने चारों तरफ देखा। The girl put cups ready on the tea table, वो लड़की क्या कर रही थी, कप्स को टी टेबल पर रख रही थी, वो जो ट्रे होती है उसको टी टेबल बोला गया यहाँ पर। She had a broad back, है ना, she had a broad back just like her mother, और इस लड़की की भी जो बैक है ना वो भी ब्रॉड है जैसे उसकी मम्मी की है। She poured tea from a white pot, उसने क्या किया, पोर्ड का मतलब होता है उड़ेलना, गर्म पानी डालना, चाय डालना, उसको उड़ेलना बोलते हैं। फ्रॉम अ व्हाइट पॉट, एक सफेद पॉट से, सफेद केतली से उसने चाय को उड़ेला कप में। All it had was a gold border, और इसका देखो गोल्डन बॉर्डर भी था on the lid. I remembered, मुझे याद था क्योंकि ये सब सारा सामान भी मेरा ही तो है जो ये लोग यूज कर रहे हैं। She opened a box and took some spoons out, उसने बॉक्स को खोला और कुछ स्पून्स को बाहर निकाला। That's a nice box, मैंने बोला ये तो बड़ा ही अच्छा बॉक्स है। I heard my own voice, और मुझे अपनी ही आवाज सुनाई दे रही थी, लेकिन it was a strange voice, लेकिन ये थोड़ी अजीब सी सुनाई दे रही थी। अब देखो कमरे में कभी कभी नहीं होता, तुम जब कुछ बोलते हो तो इको होता है, तुम्हारा साउंड तुमको ही सुनाई देता है, तो भाई उसको अपनी आवाज खुद सुनाई दे रही थी। As though each sound was different in this room, ऐसा लग रहा था मैं जो भी बोल रही हूँ या हर चीज इस कमरे में बहुत डिफरेंट है, मेरी आवाज तक यहाँ आके बदल गई है। Oh you know about them, तुम जानती हो इनके बारे में। She had turned round and brought me my tea, कौन बोल रही है तुम जानती हो उसके बारे में, वो जो मिसेस डॉर्लिन की बेटी है 15 साल की, और मेरी तरफ मुड़ करके मेरे लिए चाय ले आई। सी लाफ्ड, वो हंस करके बोली, my mother says it's antique, ये जो प्लेट्स हैं ये सारी मेरी मम्मी बोलती है सब एंटीक है। We have got lots more, और हमारे पास और भी बहुत कुछ है। She pointed round the room, see yourself, और कहती है मिसेस डॉर्लिन की लड़की हमारे पास और भी बहुत सारी एंटीक चीजें हैं। कमरे में इधर उधर उसने उंगली करके दिखाया है ना कि ये देखो वो देखो ऐसे करके, ठीक है। <coughs> आगे देखते हैं। I had no need to follow her hand, लेकिन मुझे उसके हैंड को फॉलो करने की, ऐसे ऐसे वो दिखा रही, मुझे उसके हाथ की तरफ देखने की जरूरत नहीं है, मेरा ही सामान है, मुझसे ज्यादा थोड़ा ही जानती होगी। तो I knew which things she meant, मुझे पता था कौन सी चीजों से वो, कौन सी चीजें वो मुझे बताना चाहती है। I just look at the still life over the tea table, मैं किसको देख रही थी? Still life. Still life किसको बोलते हैं बेटा? जो स्टिल रहे। अब देखो जो पिक्चर्स होती हैं बेटा, जो पेंटिंग्स होती हैं, उनमें भी जीवन होता है। अब मैंने अगर फोटो दे दी हंसते हुए, मान लो फोटो है, 3 सेकंड तक रहूंगा, ठीक है। अब ये जो मैंने अभी पोस्ट किया था वो एक फोटोग्राफ में अगर आ गया तो स्टिल लाइफ है, यानी कि मैं जीता जागता तो हूं उसमें, लेकिन वो स्टिल है, मैं उसमें हिल नहीं सकता, तो स्टिल लाइफ यानी कि पेंटिंग, इस तरीके से याद कर सकते हो। तो पेंटिंग को मैं देख रही थी जो टी टेबल पर बनी हुई थी, क्योंकि उसमें क्या बना हुआ था, ओहो, क्योंकि उसमें पेंटिंग किस चीज की बनी हुई थी, उसमें पेंटिंग बनी हुई थी एक एप्पल की। As a child I had always fancied the apple on the pewter plate. अब देखो मैं हमेशा छोटे से क्या चाहती थी, ये जो प्यूटर प्लेट है उसमें दो एप्पल के कई सारी प्लेट्स नहीं होती, उनमें कभी किसी में चेरी बनी है, किसी में एप्पल बना है, किसी में मैंगो बने हैं। तो छोटे बच्चे नहीं सोचते चलो इस मैंगो को निकाल लें, पर वो तो फोटो है ना। जैसे कि हनुमान जी को लगा था कि चलो जाते हैं, वो जो ऊपर सूर्य दिख रहा है वो उनको दिख रहा था भैया ऑरेंज ऑरेंज और क्या बोलते हैं थोड़ा सा येलो येलो, तो उन्होंने सोचा ये मैंगो है इसको जाकर के खा लेते हैं। उसी तरीके बच्चों को भी लगता है कि ये देखो प्लेट में एप्पल बना है, एप्पल को निकाल के खा लें, पर वो तो फोटो है ना। तो बचपन में वो प्यूटर प्लेट से निकाल के खाना चाहती था। प्यूटर का मतलब क्या है बच्चे? अ ग्रे मेटल, ये ग्रे कलर का मेटल होता है जो कि दो मेटल्स को मिला करके बनता है। वो दो मेटल कौन से हैं बेटा? टिन और लेड। ठीक है बच्चा, समझ में आ रही बात? बहुत अच्छे। एंटीक का मतलब क्या होता है भैया, बच्चा पूछ रहा है। तो एंटीक बेटा वो चीजें होती हैं जो बहुत ही कमाल की होती हैं, जो प्रेशियस होती हैं काफी ज्यादा, उन्हें आप एंटीक बोल देते हो। ठीक है भाई। Sadaf cute girl, good evening बेटा, जय हिंद बोलो बच्चे, ठीक है ना। सदाफ क्यूट गर्ल, अपना नाम बताओ बेटा, न्यू स्टूडेंट तो हो, आपका बहुत बहुत स्वागत है, लेकिन हमें अपने न्यू स्टूडेंट्स का नाम तो पता हो। और समृति वर्मा, हेलो बेटा, ठीक है। चलो चांदनी नैन्सी दोनों का आंसर मिल गया भैया, आगे बढ़े। तो आगे क्या है भाई? As a child I always fancy the apple on the pewter plate, we use it for everything. अब वो कौन बोल रही है? अब ये वो लड़की बोल रही है, मिसेस डॉर्लिन की डॉटर। मिसेस डॉर्लिन की डॉटर क्या बोल रही है? मिसेस डॉर्लिन की डॉटर बोल रही है, क्या बोल रही है भाई साहब? डी, अरे स्पेलिंग पर मत जाना, <coughs> DAUGSTER, ठीक है ना। बोल रही है कि <laughs> We use it for everything, कि हमने इस चीज को हर चीज के लिए यूज किया। She said once we ate off the plates hanging there on the wall. ये जो एंटीक है ना, मेरी मम्मी बोलती है एक बार तो हम लोगों ने इस पे खाना भी खाया था, और इतना हंस हंस के बोल रही है, बताओ कितनी किलस रही होगी उसकी, वो जो इतनी एंटीक चीजें हैं उस पर तुम खाना रख के खा रहे हो, कितनी गलत बात है। तो बच्चे का नाम है सदफ परवीन, सदफ परवीन। अच्छा ठीक है बच्चे सदफ, आ जाओ आगे आ जाओ। आगे देखते हैं। I wanted to so much, I wanted to so much, है ना, मैं बहुत खाना चाहती थी उन एंटीक प्लेट्स पर, but it wasn't anything special, लेकिन इन एंटीक प्लेट्स पर कुछ स्पेशल फील नहीं हुआ खाने में। I had found the burn mark on the table cloth. अब ये किसने बोला? आई यानी कि ये बच्ची बोल रही है। कौन बच्ची? ये जो मिसेस एस की लड़की बोल रही, मैंने टेबल मार्क बर्न पा लिया था। कहां पर? जहां पर वो जला था ना टेबल क्लॉथ, मैंने वो बर्न पा लिया था। The girl looked questioningly at me, और वो बिल्कुल क्वेश्चन से देख रही थी मिसेस डॉर्लिन की कि इसको कैसे पता है कि यहाँ पर एक जला हुआ पार्ट भी है। तो मैंने क्या बोला, मतलब कि वो मिसेस एस की लड़की ने, yes I said you get so used to touching all these lovely things in the house you hardly look at them any more, है ना। तो मैंने उससे क्या बोला, हाँ मुझे पता है जब आपके पास चीजें होती हैं ना एंटीक चीजें, तो आप देखते देखते उसके आदी हो जाते हो। लेकिन आगे क्या बोल रही है, you only notice, लेकिन आप उन सभी चीजों को तभी नोटिस करते हो when something is missing because it has to be replaced or because you have lent it for example. कहती है कि हाँ ये कुछ नया नहीं लगता है, लेकिन अगर ये सब चीजें तभी नोटिस में आती हैं अगर तुमने अपना सामान किसी को लेंड कर दिया, उधार दे दिया हो या हमेशा के लिए दे दिया हो, या फिर वो रिपेयर करने के लिए चला गया हो, तब तुम्हें दिखता है कि वहां पर ये चीज हुआ करती थी लेकिन अभी नहीं दिख रही है। वो थोड़ा सा ताना मार रही है, टॉन्ट मार रही है मिसेस एस की लड़की मिसेस डॉर्लिन की लड़की को। मजे की बात तो ये है इस चैप्टर में ना मिसेस एस की लड़की का नाम बताया ना मिसेस डॉर्लिन की लड़की का नाम बताया, ताकि बार बार आप बोलते रहो मिसेस एस की लड़की, मिसेस डॉर्लिन की लड़की, फलाने की लड़की, ढिमाके की लड़की, फलाने की लड़की, ढिमाके की लड़की। अरे यार ये ऑथर को थोड़ी समझदारी दिखानी चाहिए, दो नाम दे देता तो तुमको भी दिक्कत ना होती पढ़ने में, हमको भी दिक्कत ना होती पढ़ाने में। हालांकि दिक्कत नहीं हो रही है पर होता है ना। अब भाई ऑथर हो, राइटर हो, तो भाई ये थोड़ी समझदारी दिखाओ, नाम दे देते। 50 बार उसका नाम आ रहा है मिसेस एस की डॉटर, और अब इसका नाम आने लग गया मिसेस डॉर्लिन की डॉटर। भैया जब उसको एस नाम दे सकते थे इसको दे देते मिसेस एस की डॉटर मिसेस जेड, है ना, जेड हो गया, कोई नाम दे देते, पर नाम ही नहीं देना है, मजे ले रखे हैं यार हम लोगों के। ठीक है आगे आ जाओ। आदित्यम शरणम गच्छामि, जय हिंद भैया, ऑफिशियल तिवारी जी, thank you बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद और जय हिंद। आगे बढ़े तो तुम्हें <laughs> भी लगता है ना दो नाम दे देते तो सिंपल हो जाता, फालतू में मिसेस एस की डॉटर, मिसेस डॉर्लिन की डॉटर, एस की डॉटर, डॉर्लिन की डॉटर, फलानी फलानी फलानी, ढिमाकी ढिमाकी, मजे ले रहे हैं हम लोग भी फालतू के। आगे आ जाओ। You get so used to touching all these things, है ना, नोटिस आगे हो गया। अब यहां पे उसने ताना मार दिया, आगे आ जाओ। Again I heard the unnatural sound of my voice and I went on. अब फिर से मुझे अपनी आवाज थोड़ी अजीब सी सुनाई दे रही है क्योंकि मेरी वॉइस यहां पर ये जो कमरा है ना, ये दूसरे के घर में, इनके घर में काफी बड़े बड़ी चीजें, जगह ज्यादा है और चीजें कम है, तो थोड़ा सा हॉलो हॉलो सी आवाज आ रही है। I went on, लेकिन मैं लगातार बोलती रही। I remember my mother once asked me if I would help her polish the silver. एक बार, अब ये आई कौन है तुमको समझना चाहिए, यहां पर I S की डॉटर है, किसकी? एस की डॉटर, मिसेस एस की डॉटर की बात हो रही है, है ना। एक बार मेरी मम्मी ने मुझसे पूछा था क्या तुम ये जो सिल्वर को पॉलिश करने में मदद करोगी? तो उस दिन मैं क्या कर रही थी, it was a very long time ago, बहुत पहले की बात है, and I was probably bored, उस दिन मैं बोर हो रही थी, और क्या perhaps I had to stay at home, क्योंकि मुझे घर पर रहना था और मैं बोर हो रही थी, कर रही थी। तो मेरी मम्मी ने बोला क्या तुम सिल्वर को आकर के मेरे साथ शाइन करने में मदद करोगी? तो उसने क्या पूछा मम्मी से, she had never asked me before, हालांकि मेरी मम्मी ने कभी पूछा नहीं था मुझसे ये सब काम करने के लिए, लेकिन उस दिन वो इल थी थोड़ा, उनको बुखार था, इसलिए उन्होंने मुझसे कहा था करवा दोगी क्या। तो I asked my mother which silver she meant, तो मैंने अपनी मम्मी से पूछा था कौन से सिल्वर की बात कर रही हो, कौन सी चांदी पॉलिश करनी है मम्मी। तो एंड she replied, और उन्होंने रिप्लाई करके बोला सरप्राइज, मैं सरप्राइज हो गई उनका रिप्लाई सुनकर। उनका रिप्लाई क्या था, that it was the spoons, forks, knives of course, कि भाई साहब ये सारी की सारी चीजें सिल्वर की हैं, स्पून जो उनकी चम्मचें हैं, जो उनके कांटे हैं और जो उनकी नाइफ्स हैं, ये सारी की सारी चीजें चांदी की हैं। ये उसको पहली बार पता चल रहा था जब मम्मी ने बोला आओ सिल्वर चमकाते हैं। उसको इससे पहले पता ही नहीं था जिस चम्मच से वो खा रही है, जिस फोर्क से वो चाउमीन गटक रही है, जिस चक्कू से वो प्याज काट देती है, वो सबका सब सिल्वर का है। आज उसको सुना तो एकदम अमेज्ड हो गई of course, and that was the strange thing. और उस दिन मैं एकदम स्ट्रेंज, मतलब कि असमंजस में पड़ गई थी। I didn't know the cutlery we ate off every day was silver, मुझे पता ही नहीं था तब तक कि जिस कटलरी को हम लोग यूज कर रहे हैं, जो सारा सामान हम लोग खाने पीने में यूज करते हैं, वो सबका सब सिल्वर का है। इतने अमीर लोग हैं क्या हम? आगे आ जाओ। The girl laughed again, फिर से वो लड़की हंसी। I bet you don't know it is either. और अब यहां पर कौन हंस रही है? यहां पर वही है मिसेस एस की डॉटर। मैं तुमसे बेट करती हूँ डॉर्लिन की लड़की। यार हमको वाकई में बड़ा अनकंफर्टेबल हो रहा है, सच बता रहे हैं। ये ऑथर को मैं दो थप्पड़ मारता अगर मेरे सामने आया था, हालांकि लेडी है इसलिए नहीं मारेंगे। अब इतनी मूर्ख लेडी है यार, नाम नहीं लिख पा रही, आई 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 कर रही है। अब हम तुमको समझाए ना अच्छे से तो तुम्हारी यहां से निकल जाएगा, है ना। अच्छा बेटा सचिन राघव, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, हम नहीं बता रहे। हमसे सचिन राघव पूछ रहे हैं कि भैया ये बताओ क्लास 12 की स्टार्टिंग कैसे करूं english की। महीना कौन सा चल रहा है भैया तुम्हारा? महीना चल रहा है तुम्हारा अगस्त, वो भी खत्म होने वाला, सितंबर शुरू होने को आ गया है, और अब तुम पूछ रहे हो english कैसे स्टार्ट करें। शर्म करो थोड़ी, शर्म शर्म आती है? चुल्लू पर पानी है घर में? चुल्लू पर पानी लो, अब उसमें डूब के नहीं मरने को कहेंगे, कोई नहीं डूब के मरता है, मजाक है वो बात। चुल्लू पर पानी लो, उसको मुंह पे मारो थप्पड़ की तरीके, और जब वो गाल में जब तक तुम्हारे लाल पीला ना हो जाए तब तक क्वेश्चन पूछने मत आना हमसे। बताओ क्लास 12th के है ये, क्या तुम अपने बच्चों को, अपने छोटे छोटे जूनियर्स को मैसेज दे रहे हो कि इतना ज्यादा हम बुड़बक बोड़ पसंदता है कि यहाँ पर सितंबर आने को हो गया, हमको अभी तक अपनी पता नहीं शुरुआत कैसे करें। वाह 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 वाह, तालियां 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 तालियां। भैया सब लोग फर्स्ट ईयर वालों अपने ये 12th के भैया के लिए जरा तालियां बजा दो। ये जो महान आदमी आए हैं आपकी क्लास में सचिन राघव, ये पूछ रहे हैं कि भैया हमको बता दो कैसे हम क्लास शुरू करें। अरे चिरकुट, शर्म कर ले भाई, आ जाओ आगे। आई बेट you, अब मैंने मिसेस एस की लड़की पूछ रही, मैं तुमसे बेट करती हूँ डॉर्लिन की लड़की से, तुम्हें भी नहीं पता होगा तुम्हारे घर में भी क्या है, कि तुम्हारे घर में क्या है, you don't know it is either, कि तुम्हारे घर में क्या है, अरे तुम्हारे घर की भी जो चम्मचें हैं वो सिल्वर की हैं। I looked initially at her what we eat with, पहले तो है ना, सी आस्क्ड, अब उसने मुझसे पूछा क्या हम लोग जिससे खाते हैं। अब यहां पर सी कौन है, यहां पर शी का मतलब बेटा मिसेस डॉर्लिन की लड़की, डी लिख दिया है नहीं, डॉर्लिन की लड़की है ना, डॉर्लिन की लड़की। अच्छा हमारे घर की भी सिल्वर की है, अच्छा वेल do you know, क्या तुमको पता है, सी हेजिटेटेड, हेजिटेट करके, she walked to the side board and wanted to open a drawer, वो गई कहां पर, साइड बोर्ड पर, और उसने ओपन किया ड्रॉर, क्यों, ताकि वो चेक कर सके वो सब सिल्वर का है कि नहीं। I look it's in here, मैं देखती हूँ कि ये सिल्वर का है कि नहीं, मैं यहीं पर रखा है। I jumped up, मैं तब उछल गई। अब यहां पर आई कौन है, ठीक है, अब यहां पर देखो ये पिछले सेंटेंस में आई कौन था, इस वाले सेंटेंस में आई डॉर्लिन की लड़की थी। अब यहां पर आई कौन है, यहां पर आई भाई साहब तुम्हारी एस की लड़की है। अब भाई साहब टीचर ना समझाए तुमको, और टीचर समझा भी दे तो तुमको कब तक याद रहेगा बताओ, हैं। आओ आगे आओ भाई, वाकई में क्या ही बोलना है, बोल लिया जो बोलना था। I jumped up, अब मैं उछल पड़ी। क्यों उछल पड़ी भाई साहब, कौन उछल पड़ी पहले तो ये समझो, डॉक्टर मिसेस एस की लड़की क्यों उछल पड़ी। I was forgetting the time, क्योंकि मैं टाइम ही भूल गई थी। I must catch my train, मुझे अपनी ट्रेन पकड़नी है। She had her hand on the drawer, और उसका हाथ अभी भी ड्रॉर पर ही था। किसका, मिसेस डॉर्लिन की लड़की का। Don't you want to wait for my mother, क्या तुम मेरी मदर के लिए वेट नहीं करना चाहती हो, डॉर्लिन की लड़की बोल रही है। नो I must go, और ये मिसेस एस की लड़की बोली नहीं मुझे जाना है जाना है। I walked to the door, है ना, मैं जाना चाहती हूँ। I walked to the door, मैं दरवाजे तक गई। The girl pulled the drawer open, और वो लड़की का अभी भी ड्रॉर था खुला हुआ था, यानी कि डॉर्लिन की लड़की अभी भी उसको ड्रॉर को खोले हुई थी। I can find my own way, मैं अपना रास्ता देख सकती हूँ। ये किसने बोला, ये बोला एस की लड़की ने। As I walked down the passage I heard the jingling of spoons and forks. अब जब मैं पैसेज यानी कि वहां से बरामदे से निकल रही थी तो मुझे जिंगलिंग यानी कि चम्मचों और बाकी सब फोर्क्स की आवाज सुनाई दे रही थी जब वो खनकती हैं, क्योंकि वो चेक कर रही थी कि वाकई में सब सिल्वर का है कि नहीं है। आगे देखते हैं। At the corner of the road I looked up at the name plate, और फिर कॉर्नर ऑफ the road पे मैंने क्या देखा, नेम प्लेट पर दोबारा देखा, मार्कोनी स्ट्रीट लिखा था। It said, यानी कि जो नेम प्लेट थी वहां पर मार्कोनी स्ट्रीट लिखा था। I had been at number 46, और मैं नंबर 46 में होकर के आ गई हूं, मतलब address पर। The address was correct, address सही था, but now I didn't want to remember it, लेकिन अब मैं नहीं चाहती इस address को याद करना बिल्कुल भी। I won't go back there because the objects that are linked in your memory with the familiar life of former times instantly lose their value when severed from them. Severed का मतलब होता है किसी को अलग कर देना। अब देखो यहां तक समझो, वो बोल रही है कि मैंने देख लिया मार्कोनी स्ट्रीट लिखा है और मैं नंबर 46 हाउस में होकर के आ गई, लेकिन अब मैं उन सामानों को बिल्कुल नहीं चाहती, जितनी भी थिंग्स हैं अपने पास रखी, मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि उन सभी चीज़ों का महत्व तब तक था जब तक वो मेरी मम्मी ने मेरे घर पर अच्छी तरीके से लगा रखे थे। अब इन्होंने उन चीज़ों को अपने घर में अपनी तरीके से लगा रखा है, अब वो सामान मेरा नहीं रहा है, अब वो सामान इनका हो गया है, है ना, यही यूज करें चुट्टे लोग, वो यूज करते रहे, हमें नहीं चाहिए। ठीक है, चलो।
आगे देखते हैं भाई साहब, आगे कहाँ आगे, From them you see them again in strange surroundings, है ना। आप जब उन्हें स्ट्रेंज सराउंडिंग्स में होते हो तो आपका मन हट जाता है। And what should I have done with them, और मैं अब सोच रही हूँ कि मैं उनके साथ वैसे भी क्या ही करती। अब मैं एक स्मॉल रेंटेड रूम में रहती हूँ, एक किराए के छोटे से कमरे में रहती हूँ, where the shreds of black out papers still hung along the windows, जहां पर खिड़कियों पर क्या लगे हुए हैं, ऐसे टेप लगा हुआ है, काले काले कलर के टेप लगे हुए हैं चिपकाने के लिए चीजों को, क्योंकि थोड़ा सा पुराना टाइप का घर है जहां मैं रहती हूँ। No more than a handful of cutlery fitted in the narrow table drawer, और मैं इस कटलरी का भी क्या करूंगी, मेरे पास जो ड्रॉर है उसमें थोड़ी सी कटलरी आती है, और ये कटलरी अगर मैं लेकर भी जाऊंगी कहाँ रखूंगी, जगह ही नहीं है। आगे आई रिजॉल्व्ड यानी कि I decided to forget the address. मैंने क्या डिसाइड किया कि मैं इस address को भूल जाऊंगी। आई रिजॉल्व्ड, मैंने इस चीज को सोचा कि मैं इस address को भूल जाऊंगी, इसका मैंने अपने आप से वादा किया। Of all the things I had to forget that would be the easiest. हालांकि मुझे इतनी सारी चीजें भुलाने की थी, वॉर की यादें हैं, मेरी मम्मी की यादें हैं, उन सभी चीजों में जो हजारों चीजें मुझे भुलानी है, उन सभी चीजों में सबसे सिंपल चीज जो मुझे भुलाने के लिए लगती है वो यही सारी चीजें हैं। मैं इन सभी चीजों को आसानी से भुला दूंगी और बिल्कुल भी इन चीजों को याद नहीं करूंगी। ये सारा सामान अब मेरा नहीं है and I am not coming back to get all the things, right, क्योंकि अभी मिसेस डॉर्लिन का हो गया है, वो अपना मजा करें, खुश रहे ले चुट्टी, ठीक है। चलो आगे, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. और बच्चा मैं बार बार आपसे बोलता हूं, आप लोग मेरी बात मानते कितना हो मुझे नहीं पता, लेकिन बेटा आपका जो कमेंट है मुझे बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी देता है, है ना। आप लोग कमेंट जरूर किया करो कि आपको ये क्लास कैसी लगी, सो do comment, है ना। कमेंट सेक्शन में लाइक कर देना, शेयर तुम करते हो तो कर दो, क्योंकि शेयर करना एक बड़ी आस्क होती है। हालांकि मैं जितनी मेहनत करता हूं उसके एवज में अगर तुम शेयर करते हो तो बहुत छोटी सी चीज है, पर शेयर कर देना क्लास को। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से जुड़े रहो क्लास में, दुर्राटे काटते रहो। कोई भी क्वेरी है, कोई भी समस्या है, मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। मेरी ईमेल आईडी मैं बता चुका हूं। कोई भी तरीका हो बेटा, आप कम्युनिटी पोस्ट पर भी मुझसे बात कर सकते हो, है ना। आप ऐप डाउनलोड कर लो, बहुत फायदे का सौदा रहेगा। आप टीचर से बात कर सकते हो, आप टीचर से क्वेरीज पूछ सकते हो, ठीक है। चलो जय हिंद। कोई समस्या कोई परेशानी है तो मुझसे पूछ लो, 2 मिनट का समय है आपके पास। I am giving you 2 minutes, if you have any query you can ask me. Share कर देना, लाइक कर देना और कमेंट जरूर कर देना। बाकी कुछ भूल जाओ पर कमेंट मत भूलना, ठीक है भाई। Sadar cute girl Ranveer, good evening. और कौन है भाई साहब? नैन्सी, आदित्यम शरणम गच्छामि, thank you बेटा। और कौन है भाई साहब? चांदनी, आदित्यम शरणम गच्छामि, thank you बच्चे। चलो मिलते हैं फिर अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। अगली क्लास में क्या होगा बच्चे? अगली क्लास में इस चैप्टर के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, चाहे वो शॉर्ट हो चाहे वो लॉन्ग हो। You will get all the questions, all the answers in one video, ठीक है ना। जितने इंपॉर्टेंट होंगे शॉर्ट लॉन्ग सब एक वीडियो में मिलेगा। तब तक के लिए जय हिंद। मेहनत करते रहो, धर्राटे काटते रहो।